नमस्का दोस्तों मैं लीना स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल माई सिंपल हूम गार्डन पर आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ आज जैसे के आप देख रहे हो यह सारे जो हैंगिंग बास्केट मैंने बनाई यह समर के हैं गर्मियों के और कुछ इ इन्हें जो है मैं आज लगाने जा रही थी तो इसी का वीडियो में मैं आज आपसे शेयर करने वाली हूँ कि इन्हें किस तरह से लगा जाता है पॉटिंग मिक्स किस तरह से तयार करी जाती है और इनमें जो है मैंने कौन-कौन सा फटिलाजर मिलाया है और लगाने के हटईंग भी बहुत असानी से लग जाती तो चलिए वीडियों को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हम गर्मüyorsun में कौन-कौन से जो है फ्लांटश की हैंग बसके टियैर कर सकते हैं देकि इस तरह से स्थेख सेंचे के है और मुझे 50 50 पुर्पी का एहां जो मैंने गार्डन सॉई तो यह जब जो मैरे यह पौट की ही मिट्टी और यहां पर पर जो है मैने अध्र मिकंपोस्ट कावडन ले लिया है। जो है इस बार में ये चावल के जो छिलके होते हैं जिसे राइस हल्क से बोलते हैं यह मुझे मिल गया था काफी सस्ता मेला था एक दस रुपे के एक पनी भर के मुझे मिल गया था दिखिए यहां पर मैंने सेंड भी लिये यूपकि जो भी गर्मी वाले जो में प्लांट्स लगा जारी हूं उसमें वह प्ल गंबलों के लिए जिसे आधा आधा चमश तो आपको दो चमश डालना है तो डीएपी में इसले भी मिलारी हूं क्योंकि डीएपी जो है हमारे जो प्लांट्स के जो रूट है वह अच्छे मजबूत बनाता है और जो प्लांट्स है हमारा काफी हेल्दी सा ग्रोग होता है तो डीएपी इसले भी में हर जैसे पॉटिंग स्वाइल करती हूं तो उसमें मैं डाल देते हूं कि प्लांट्स हमारे काफी हेल्दी से ग्रोग हो तेखिए यहां पर जो है मैंने कपड़ा बिचा दिया है ड्रेनेज होल को बंद कर दिया आप यहां पर आप कुछ भी जैस में तो यह जो बेबी सब्सकी कटिंग काफी जल्दी ग्रू हो जाती है इसे बहुत ज़्यादा भी मतलब हमें स्पेशल मिट्टी तयार करने की में जरूत नहीं देखिए इसे मैंने पॉट में ही लगा दियाता है इसकी छोट-छोटी कटिंग को और इसके लगाते टाइम मैंने इसका वीडियो भी आपसे शेयर करते हैं कि इसमें रोड्स भी डेवलप हो गया है तो अभी भी आपके पास में टाइम है क्योंकि यह गर्मियों का यह प्लांट है बेबी सन्रो इसमें काफी अच्छे पिंग कलर के रैड और यलो कलर के इसमें छुट-छोटे फ्ला राइस अब लाएट वैट बनाने के लिए इसको मिला और इसमें जो सैंड मैंने मिलाई है तो सैंड से जो है यह जो प्लांट में लगा रही हूं थे सेकुलेंट फैमिली के हैं तो यह पानी जादा होल्ड करके नहीं रखेंगा जो पानी हमारा जल्दी से डैनाउत हो करदा है तो इसे भी मैंने लगा दिया हैंगिंग पॉट में बहुति सुन्दर लगते हैं शो नोसे बतां से बीदा ऐसे बिदेश्य हैं और और एक यह लिए कि लोगते हैं आफे बड़ी हो गया गया हुए तो इनकी अच्छे से ग्रोह होगे हैं काफी बड़ी हो गई तो इनकी cuttings को जो है मैं इसमें hanging basket में लगा दे रही हो तो यह भी color मुझे अभी नहीं पता कौन सा है जो मेरे पास में चार color है yellow, pink, orange और एक mix color का पर देखी यहां पर जो है मैंने enjoy potos की भी काफी सारी cuttings को मैंने grow कर लिया था अब आप बहुति पतुता है प्लांट अभी वह में आतके देक्स में आप्धेशी में žाया जो है और लूंखेर नहीं के इसको में आतके द्गार्वे ce ye löख तो इनको देखे में इस तरह अधर में लगते जारी हो या फिर आप चाहें तो यारेक् Bill सिंगल davonny बीआ लगा कि इनके जो है आप यहाप हैंगिंग बात्य बना सकते हों अगर वाय आपने कटिंग भी नहीं कि नेक्र अधिक अपकाटिंग बहुंक। उदِّ मैं इनकी साहे त्यार कर लें कशिचट में सुट उर्ष में ओकर लटॉर्ड इनकी पॉट्टे से कुश्क्तु चाङा ओकेक सब्सक्ते भाद एक आहट यह के सब्सक्राम करें और छो भी यह मैंने कर एक राद भर में जो है अच्छीए इनको ठंड़क मिल जाते है अगर इनको लगाते हैं तो सुबा पिर धूप काफी बढ़ती जाती है पूरा यह धूप में रहते हैं तो यह कशक में चल जाते हैं काफी मुर्जाय से लगते हैं तो कभी भी हम गर्मियों में जो है हम शाम के टाइम में रिपोर्टिंग का काम करेंगे तो काफी अच्छा जो है हमें रिजल्ट जो है देखने को मिलता है और इन्हें जो है हम अच्छे से लग जाने के बाद में हर पंदा दिन में डीएपी का फटे जो लिक्विड फटिला वाले हैं तो आप भी ज़रूर इने लगाए इन गर्मियों में तो मेरा ये आज का वीडियो फ्रेंट्स आपको कैसा लगा तो मुझे कामेंट्स करके ज़रूर बताइए और मेरे चैनल को लाइक शेयर सस्क्राइब करना ना भूले मिलती हूँ फ्रेंट्स नेक्स वीडियो में और मेरा ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद बाई फ्रेंट्स टेक केर